आपना करने वाले प्रथम शासग बप्पा रावन जिन्हें काल भोज के नाम से भी जाना जाता है इन्होंने सिंधु नदी की पश्चिम की ओर से बढ़ते आक्रमनों को सदियों तक रोके रखा इन्हीं के वंशज महराना कुम्भा हुए जिन्होंने अपने शासंकाल में 33 किलों का निर्मान करवाया जिनमें विश्व प्रसिद्ध कुम्भल गड़ और चित्तोड गड़ का विजय स्तंब मुख्य है इसी राजवंच में एक और महा प्रतापी राजा राणा सांगा हुए जिनका सामराज अफगानिस्तान तक पहला था जिनका जीवन चरित्र शारपूर्ण गाथाओं त्याग और बलिदान से भरा है युद्ध के दौरान उनके शरील पर असी घाव लगे थे जिनमें एक आँख एक हाथ और एक पाउं बुरी तरह से जखनी होते हुए भी स्वाभिमान की रक्षा के लिए युद्ध में वे सदैव तत पर रहे पराक्रम और बलिदान की इस गाथा में एक नाम पन्ना धाई भी है जो के गुर्जर जाती की धाई मा थी जिन्होंने अपने पुत्र चंदन का बलिदान दे कर राना उदै सिंग की रक्षा की जिनके पुत्र महराना उदाप हुए महराना प्रताप का जन्म पाली जिले के अक्खे राज सोंगरा की पुत्री एवं महराना उदै सिंग की महरानी जैवंत कमर की कोक से विक्रम संबत 1597 में अर्थाद 9 मई 1540 को पुम गड़ दें गुआ बानले काल चित्तोन गड़ में गुजरा करीब 17 वर्ष की आयू में ही प्रताप का विवाह अजबंदे कमर के साथ हुआ सन 1567 में अक्बर ने जब चित्तोन गड़ पर आक्रम किया तो मेवार के प्रमुक सरदारों और सेना नायकों के आग्रह पर महराना उदै सिंग ने चित्तोन गड़ छोड़ दिया मुगलों के ब्रती उनमें घ्रणा के भाव चाक्रत होगा। अपने देश, कुल, गौरव और मात्र भूमी की मर्यादा के लिए प्राण न्योचावर करने वाले युद्धाओं और ललनाओं से प्रताप ने नकेवल सीख ली बलके ये घटना उनके जीवन का आधार बन गई। अपने पिता के साथ दुरगम पहडों में रहने के बाद प्रताप ने गोगुंदा में अपना पड़ाव कायम किया। परवरी पंद्रा सो बहत्तर को महराना उदैसिंग का देहांत हुआ। प्रताप की जेश्ठता और योग्यता को ध्यान में रखते हुए सर्दारों ने उनको राजगदी पर आसीम किया। होली के दिन उनका गोगुंदा में राज दिलक हुआ। उस समय तक लगभग सभी राजाओं ने मुगल समराट अकबर की अधिन का स्विकार कर ली थी। एक मात्र महराना प्रताप ने अपना मस्तक अकबर के आगे नहीं जुकाया। अपनी स्वाधीनता और सार्वभौमिकता के अधिकार को सर्वो परिमाना। अपने द्रण निश्चय का परिनाम प्रताप अच्छी तरह जानते थे। प्रताप मुगलों से लोहा लेने की तयारी में जी जान से जुट गए। 18 जून 1576 की सुबह हल्दी घाटी और खमनोर के मध एक मैदान में एतिहासिक युद्ध हुआ। जो बाद में रक्त तलाई के नाम से जाना गया। महराना प्रताप की सेना गोगुंदा से हल्दी घाटी पहुंची। जबके सेनापती मान सिंग के नित्रित्व में मुगल सेना ने हल्दी घाटी के ठीक नीचे मैदान में अपना मोचा जमाया। मुगल सेना के हरावल दस्ते द्वारा घाटी में घुस बैट करने के प्रयास की प्रतिक्रिया स्वरूप महराणा प्रथाप की सेना मुगलों पर फ्रूप पड़ी। प्रथाप के हरावल सेन्य दलों का नित्रित्व पठान हाकिम खांसूर कर रहे थे। भीवू राना, जो राना पूंजा के नाम से भी जाने जाते हैं, उनके नेत्रित्व में भील आधिवासनों में गुरीला पद्धकी से युद्ध करते हुए मुगलों के छक्के पुडा दिये। देखते ही देखते शाही सेना में खलबली मच गई, रक्त तलाई, भोरों की डापों, हाथियों की चिंधारों और कलवारों की जंकारों से गुम जुटकी। चारों तरफ हाहा काग मच गया। युद्ध का घटना क्रम अचानक उस समय बदल गया, जब प्रताप ने अपने धोड़े चेतक को एड़ लगाकर मान सिंग के हाथी पर चड़ा दिया, और उस पर भाले से भरपूर बार किया। मान सिंग हौदे में दुबग गया, हाथी से उतरते समय चेतक की एक टांक कट गई। इस स्थिती को भाप कर महराना प्रताप के हमशकल सेनापती ज्छाला मान ने महराना प्रताप से आग्या लेकर उनका राजमुकुड धरन किया। मुगल सेना ज्छाला मान को महराना प्रताप समझ कर उन पर टूप पड़ी ज्छाला मान शहीद हो गए। उधर चेतक ने अपने स्वामी को पाँच किलोमेटर तक टीन टांगों पर ही लेकर एक बरसाती नाले को पार किया। उसके बश्चा, उसके प्रान पखेरू उड़ गए। इस युद्ध से महराना प्रताप के मन पर गहरा प्रभाव पड़ा। परिनाम स्वरूप उन्होंने मुगलों पर विजय प्राप्त करने तक राजसी ठाट बाट छोडने और पत्तों पर भूजन करने का प्रण लिया, जिसे उन्होंने जीवन भर निभाया। महराना प्रताप ने अपना सैन्निबल बढ़ा कर सर्वप्रथम अरावली परवत की घाटियों में बसे दिवेर पर चड़ाई कर विजय प्राप्त की। इसके बाद कुम्भल गड़ पर भी विजय प्राप्त की। सिर्फ चित्त और गड़ को छोड़ कर सारे मेवान को अपने अधीन कर लिया। कालान तर में महराना ने चावंड में अपनी राजधानी स्थापित की। 19 जन्वरी 1597 को प्राणा प्रताप ने मात्र 57 वर्ष की आयू में इस संसार से प्रयान किया। हल्दी घाटी का युद्ध एक सांप्रदाइक युद्ध ना होकर आत्म सम्मान मात्र भूमी की स्वतंत्रता वस्वाधीनता का संगर्ष था। इसका प्रमान ये है कि जहां पर अकबर की सेना के सेनापती जैपुर के राजा मानसीन थे। वहीं पर महराना प्रताप की सेना के सेनापती काबुल के हाकिम खांसूर थे। महराना प्रताप स्वतंत्रता की वेदी पर एक ऐसा अंगारा था जो आत्म सम्मान वद्देश गौरव के लिए दिन रात जलता रहा, धधकता रहा। और अंत में बुजकर भी उसने देश में ऐसा लाव भर दिया जिसकी प्रखर किरणों ने भारत माता को गुलामी की जंजीरों से मुक्त कराने के लिए सदा पेरित किया।